हेलो एवरीवन, आज मैं आप लोगों के साथ एक Flip Flop की स्लीपर रिव्यू करने वाली हूँ, जो कि मैं ऑफलाइन ख़रीदी हूँ दुकान में जा कर के। और जैसा कि आप लोग को पता है, आजकल एनी टाइम पैर की किसी भी वीडियो में आप सुने होंगे कि मेरे पैर में दर्द हो रहा है, तो जिसकी वजह से मैं काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गई हूँ। तो मैं गई थी दुकान और मुझे चाहिए था एक घर में पहनने वाला चप्पल जो कि बहुत ही आरामदायक हो। मैं आपको बताई थी कि मेरा लगभग मार्च से ही मेरा स्लीपर जो है वो टूट गया था घर में पहनने वाला, और हस्बैंड के पास बिल्कुल भी टाइम नहीं था कि वो मेरे लिए एक स्लीपर तक ख़रीद कर लाए, और इसलिए मैं सोची कि मुझे ही घर से निकलना पड़ेगा। वैसे तो मैं घर से अकेले कभी भी नहीं निकलती हूँ, हस्बैंड के साथ ही जाती हूँ, लेकिन जिनके घर में रहती हूँ वो भाभी को काम था और वो बोले कि अगर तुमको चलना है तो चल सकती हो। फिर क्या था, मैं तैयार हो गई और गई मैं दुकान, और वहाँ पर जा कर के मैं स्लीपर वगैरह शॉपिंग करी। वैसे शॉपिंग की वीडियो मैं आपको दिखा चुकी हूँ जब मैं शॉपिंग करी थी। साइज़ आप देख लीजिए कि मेरा जो स्लीपर का जो साइज़ है वो क्या है। दो सौ दस रुपये इसकी एम आर पी है और चप्पल का जो साइज़ है वो आठ नंबर मिल जाता है। आगे आपको दिखाती हूँ, ब्रांड आप देख लीजिए। तो ये जितना का आप देख रहे हैं उससे दस बीस रुपये उन्होंने डिस्काउंट किया है, ज़्यादा नहीं किया है। मैं उनके पास गई और मैं उनको बोली कि मुझे ऐसा स्लीपर दिखाइए जो लंबे समय तक चले, और मेरा जो पैर है ना वो बहुत ही ज़्यादा आजकल दर्द हो रहा है, तो उस हिसाब से मुझे चप्पल दिखाइए कि ऐसा चप्पल पहनूं कि मेरे पैरों को आराम मिले। तो उन्होंने उस हिसाब से मुझे मतलब कुछ स्लीपर दिखाए, जिसमें मुझे ये वाला स्लीपर काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। आठ नंबर इसका साइज़ है और फोर्टी वन इसका शायद सेंटीमीटर या इंच इंच है शायद, देख लीजिए। और ये लाइट ग्रीन इसका सोल है और ऊपर का जो पैर का जो चप्पल का पट्टी है वो आप देख सकते हैं डार्क ग्रीन कलर है। इसका ग्रिप बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, काफ़ी ज़्यादा स्पंजी जैसा स्लीपर है, देख सकते हैं प्लास्टिक का ही है। और इसमें लिखा हुआ भी है कि आप इसको सनलाइट से दूर रखें, तो ये आप घर के बाहर धूप में नहीं रखें, धूप में मुझे लगता है पहनकर चला भी नहीं जा सकता है, इसको आपको घर में ही यूज़ करना है। तो फ़िलहाल मैं इस स्लीपर को ख़रीदने वाली नहीं थी, क्योंकि जैसे ही मैं मीशो से चार स्लीपर मंगवाई थी और एक स्लीपर ये देखिए कि मैं यूज़ कर रही थी, तो इसका स्लीपर काफ़ी ज़्यादा घिस गया और वो भी एक महीना ही मैं पहनी हूँ। मीशो का जो स्लीपर मैं आप लोगों के साथ वीडियो डाली थी ना, मैं Flip Flop मंगाई हूँ, चार है, जो दो सौ कुछ रुपये में मुझे चार मिले थे। तो एक स्लीपर मैं पहन रही थी घर पे, प्रिंट सारा निकल गया और ऊपर से हल्का तो बहुत है, लाइट वेट है, आठ नंबर मंगाई थी मैं वो भी, और ये भी आठ नंबर का ही साइज़ है।
वो पूरी तरह से घिस गया तो मुझे लगा कि वो स्लीपर अच्छा नहीं है और कुछ दिन पहन भी ली जिससे मुझे आराम नहीं मिला उस स्लीपर से। वो काफ़ी चपटा था इस और थोड़ा सा सॉफ्ट भी उतना ज़्यादा नहीं था और इतना जल्दी घिस गया तो मुझे लगा कि नहीं, मुझे दूसरा स्लीपर लेना पड़ेगा। तो मैं चली गई दुकान, यानी कि ऑफ़लाइन ख़रीदने और वहाँ पे काफ़ी सारे स्लीपर उन्होंने दिखाए अलग अलग रेंज के और अलग अलग टाइप्स के दिखाए। उन्होंने ये भी बोला कि आप जितना ज़्यादा गद्दा वाला लेंगे ना मतलब चप्पल गद्दे वाला थोड़ा सा तो वो आपको काफ़ी आराम मिलेगा। लेकिन मैं बोली कि मुझे ज़्यादा गद्देदार स्लीपर नहीं चाहिए, क्योंकि मैं खुद ही लंबी हूँ, फिर और गद्दे वाला यानी थोड़ा और ऊँचा हो जाएगा तो वो मुझे नहीं चाहिए। मुझे थोड़ा ना ऐसे समतल में चाहिए, क्योंकि मुझे घर में पहनना है और टाइल्स में यूज़ करना है। तो वैसा स्लीपर मांग रही थी जो मैं घर में यूज़ करूँ, बाथरूम वगैरह में आऊँ जाऊँ कोई दिक्कत ना हो, ऐसा नहीं कि वो स्लिप कर जाए पैर। और उन्होंने ये सारे स्लीपर दिखाए, मुझे ये काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। और आज मैं इसको पहनने के लिए निकाल दी हूँ इसलिए क्योंकि वो घिस चुका है। तो अभी मई का महीना चल रहा है, मुझे लगता है कि पाँच छः मई को मैं ये स्लीपर निकाली हूँ कि आज मैं इसकी वीडियो भी बना लूँगी और आज से मैं इसको पहनना भी शुरू कर दूँगी। ख़रीदी तो मैं इसको काफ़ी पहले हूँ मतलब आ, पता है मैं इसको तीन चार या पाँच छः अप्रैल को ही ख़रीदी हूँ, लेकिन इसको पहनी नहीं। सोची ना पहले मीशो वाला स्लीपर पहन करके चेक कर लेती हूँ कंटिन्यू ये कितने दिन चलता है, फिर इसको निकालूँगी क्योंकि ये अच्छा है। तो अगर मेरा बाहर का अगर कोई स्लीपर टूटता है जो मैं फ़्लाइट की पहनती हूँ तो मैं इसको बाहर भी यूज़ कर सकती हूँ, बस इसलिए मैं इसको रखी हुई थी। लेकिन बाहर का तो नहीं टूटा, बाहर में जो मैं फ़्लाइट की स्लीपर पहन रही हूँ ना, स्काई ब्लू और डार्क ब्लू पट्टी है उसकी, पता है वो पिछले साल गर्मी की छुट्टियों में मैं ख़रीदी थी अपने मायके जाने से पहले, और अभी तक वो स्लीपर मेरी चल रही है। और जो घर में पहनती हूँ वो तो दो दो टूट गई। तो ये चीज़ था कि वो थोड़ी ऊँची है तो पहनने का मन नहीं करता, लेकिन जब इस स्लीपर को लाई ना तो ये पूरा फ्लैट स्लीपर है, तो ये पहनने के बाद मुझे बहुत अच्छा फील हो रहा था। आपको मैं दिखाई कि मैं अभी ट्राउज़र पैंट पहनी थी उसके साथ कैसा लुक आ रहा था, और अभी साड़ी के साथ ये कितना अच्छा लुक आ रहा है ना, मतलब हरी हरी साड़ी और उसके साथ ये लुक बहुत प्यारा लग रहा था। बहुत ज़्यादा लाइट वेट है, कंफर्टेबल है, पहनने के बाद बहुत मज़ा आएगा। ऐसा लग रहा था ना जैसे मैं बस पंछी बन के उड़ रही हूँ। बहुत हल्का, बहुत सॉफ्ट। मैं उनको बोली थी ऐसा स्लीपर दिखाइए जो काफ़ी लंबे समय तक चले, तो उन्होंने कहा दुकानदार ने कि ये देखिए ये चप्पल लीजिए, इसको आप जितना पहनिए जब तक आप बूढ़ी नहीं हो जाती हैं तब तक ये चप्पल नहीं टूटेगा। और वो कह के ऐसे हंसने लगे। तो मैंने बोला इतना भी लॉन्ग लास्टिंग नहीं चाहिए मुझे। <laughs> इतना लॉन्ग लास्टिंग अगर ले लूँगी तो फिर एक ही चप्पल पहन पहन कर बोर नहीं हो जाऊँगी बुढ़ी होने तक। मैंने बोला बस छः महीने तो कम से कम चल जाएंगे ना। तो उन्होंने बोला हाँ हाँ चल जाएगा।
तो ये स्लीपर मैं आपको पहन कर दिखा दी, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। देखिए, कुछ चीज़ें जो ऑनलाइन में समझ में नहीं आती है, मुझे लगता है आप लोगों को भी दुकान में जाकर समझना चाहिए, पहन पहन कर चेक करना चाहिए। ऑनलाइन बहुत सारे स्लीपर हैं जो आपको बोलते हैं कि ये डॉक्टर सॉफ्ट स्लीपर है, इसको पहनने से आपको पैरों में काफ़ी आराम मिलेगा, ये मिलेगा, वो फलान ढेकान बहुत रहता है। आ, लेकिन मुझे ना समझ भी नहीं आया। मैं काफ़ी सारे स्लीपर्स देख रही थी फ़्लाइट के और भी अदर ब्रांड के और महंगे से महंगा हज़ार का भी, लेकिन मुझे ये डर था ना कि हज़ार से हज़ार भी चला जाए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन क्या वो सॉफ्ट आएगा। फिर ये पचड़ों में नहीं पड़ना चाहती थी कि रिटर्न करो तो फिर साइज़ एक्सचेंज करो, तो ये मैं नहीं पड़ना चाह रही थी। तो सोची मैं दुकान से ही लूँगी और इसलिए हस्बैंड को बहुत परेशान भी करी कि मेरा स्लीपर ले आइए। कितनी बार मैंने लड़ाई भी करी, उन्होंने कहा सिलवा, जो टूट गई है ना स्लीपर उसको सिल के पहन लो, घर में ही तो पहनना है। मैं बोली इतनी भी गरीब नहीं हूँ कि मैं उसको सिलवा उलवा करके घर में पहनूँ। एक तो मेरा खुद का यूट्यूब चैनल है जिस पे मैं पैर के लिए वीडियो बनाती हूँ और मेरे पैर से ही वीडियो बना बना कर मैं पैसे भी कमा रही हूँ। आप कह रहे हैं टूटा हुआ चप्पल को सिल के पहन लो, ये कहाँ की समझदारी है। वैसे समझदारी है भाई, पैसे ऐसे ही बचत होते हैं, लेकिन नहीं, सिलवाने के बाद क्या है ना कि वो चीज़ चुभने लगती है, जहाँ पे सिलाई होती है वहाँ पे वो फंसने लगता है पैर और कंफर्टेबल नहीं फील होता है। तो इसलिए मुझे लगा कि नहीं, मुझे न्यू चप्पल ही चाहिए। तो मैं खुद गई और ख़ुद ख़रीद ली, मुझे अच्छा लगा और मैंने ना अपना खुद का ही पेमेंट किया है। यूट्यूब की कमाई से जो मुझे अर्निंग हुई थी उसी से मैंने ये स्लीपर ली थी और हस्बैंड के लिए भी एक स्लीपर ली मैं, जो अपने हस्बैंड को बर्थडे गिफ्ट में दी थी। और दो सॉक्स अभी जो मैं शुरू में दिखाई ना, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगी। तब तक के लिए बाय।